अगर आप अपने लिए, अपने लव्ड वंस के लिए एक्यूरेट प्रेडिक्शंस करना चाहते हैं और आपके मन में बहुत सारे डाउट्स आ रहे हैं जो क्लियर नहीं हो पा रहे हैं, बहुत सारे सवाल आ रहे हैं जिनके जवाब आपको नहीं मिल पा रहे हैं, watch my free training program जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए April 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि अप्रैल मंथ में आपके Partner की आपके लिए इस Relationship के लिए क्या एनर्जीज रहेंगी, finally you know April month में क्या हो रहा है, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप अप्रैल मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं April 2024 की Love Tarot Reading. तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कि April 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड मुझे दिख रहा है जस्टिस। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से या फिर अप्रैल स्टार्टिंग में आप कोई डिसीजन, कोई चॉइस या तो लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं और इन द प्रोसेस आप सबके साथ फेयर होना चाह रहे हैं। व्हेन आई से आप सबके साथ फेयर होना चाह रहे हैं, कुछ जेमिनीज के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है कि भाई जो भी हो आपने खुद के साथ अनफेयर नहीं होना है। कुछ के लिए हो सकता है कि आपको ऐसे लग रहा है Partner या फिर इस Relationship के साथ अनफेयर नहीं होना है। कुछ के लिए हो सकता है पेरेंट्स, रिलीजन, सोसाइटी या फिर किसी के साथ भी आप अनफेयर नहीं होना चाह रहे हैं और शायद इसीलिए बहुत लॉजिकली हर चीज़ को एनालाइज करते हुए दिख रहे हैं, हर चीज़ के प्रोज एंड कॉन्स को वे करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए ये डिसीजन, ये चॉइस सब जेमिनीज के लिए डिफर करेगा क्योंकि ये जनरल रीडिंग है। लेकिन जस्टिस के नीचे आई वांट मैरिज का कार्ड कहता है कि किसी ना किसी लेवल पे मैरिज आपके डीपर यू नो सेल्फ में या फिर आपके माइंड में रहते हुए दिख रही है। और इसका मतलब ये नहीं है कि सब जेमिनीज की शादी हो रही है या फिर सब जेमिनीज लिटरली मैरिज कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि यू नो अगर आपका किसी के साथ Relationship स्टार्ट हो रहा है तो आप मन ही मन सोच रहे हैं कि भाई सामने वाला अगर मैरिज में इंटरेस्टेड है तभी मुझे आगे बढ़ना है, क्योंकि आपका एंड गोल मैरिज है। और अगर आपके Relationship में यू नो ऑलरेडी कमिटमेंट है, काफ़ी टाइम से आपका Relationship है एक दूसरे के साथ, तो कहीं आपको लग सकता है कि भाई मैरिज अब नेक्स्ट स्टेप है, तो आपको अपने Partner से बात करनी चाहिए या फिर इसके बारे में सोचना चाहिए। तो देखिए जो भी दो चीज़ें मेरे माइंड में आई, मैंने कहा किसी भी लेवल पे, कुछ के लिए सिर्फ एक थॉट हो सकता है, कुछ के लिए हो सकता है कि एक्शन आप इस डायरेक्शन में ले रहे हैं, कहीं आपके मन में मैरिज रहती हुई दिख रही है, आप करना चाह रहे हैं और उसी से रिलेटेड कहीं एक डिसीजन चॉइस आप लेना चाह रहे हैं।
और उसी से रिलेटेड लॉजिकली चीज़ों को आप एनालाइज करते हुए दिख रहे हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है, कुछ के लिए और भी कोई रीज़न रह सकता है, लेकिन कार्ड्स के हिसाब से फिर से मैं कहूँगी मैरिज कहीं आपके मन में रह रही है और उसके बारे में आप सोच रहे हैं। लेकिन देखिए यहाँ पे क्वीन ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि career, professional front, materialistic, tangible चीज़ें आपके लिए बहुत अहम रह रही हैं। इन द प्रोसेस आप काफ़ी प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक होके भी चीज़ों को डील कर रहे हैं और शायद इसीलिए हो सकता है कि पीछे आपने एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लिए या फिर मिड अप्रैल तक भी आप कोई खास एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं। और यहाँ पे भी देखिए सब जेमिनीज के लिए डिफरेंट रीजंस होंगे, लेकिन कहीं लैक ऑफ मोटिवेशन आपकी तरफ से या फिर फैमिली या जो भी लोग आपके साथ हैं, आपके लव्ड वंस, उनकी तरफ से ज़्यादा रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि नीचे मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है या तो आप खुद को मोटिवेट कर रहे हैं, खुद को बूस्ट कर रहे हैं कि अरे नहीं ठीक है, you know it's fine, अगर आप मैरिज के बारे में सोच रहे हैं या फिर कोई भी चीज़ को लेकर अगर एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आपका कम रह रहा है। फिर से इस चीज़ को क्लियर करूंगी, सबके लिए मैरिज हो सकता है कि ना हो, जिसको लेकर एक you know motivation कम रह रहा था पीछे, कुछ के लिए कोई और चीज़ भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे I want marriage का कार्ड है तो ज़्यादातर के लिए रहता हुआ दिख रहा है कि मैरिज को लेकर या तो आप उतने मोटिवेटेड नहीं थे, उतने एंथुजियास्टिक नहीं थे, या फिर हो सकता है कि थे लेकिन एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर चीज़ों को डील कर रहे थे, कहीं you know बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे थे। तो कहीं यहाँ पे मोटिवेटिंग का कार्ड कहता है या तो आप खुद को मोटिवेट कर रहे हैं, खुद को बूस्ट कर रहे हैं, खुद को you know एक पॉजिटिव सेल्फ टॉक इसी से ही रिलेटेड कर रहे हैं, या फिर कोई इंसान है आपकी लाइफ में जो आपको थोड़ा सा मोटिवेट कर रहे हैं। और शायद इसीलिए यहाँ पे टू ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि पीछे जो आप एक्शन नहीं ले रहे थे, आप इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे थे, डिसीजन चॉइस नहीं ले रहे थे, कहीं by the end of April आप अपने आप को इस एनर्जी में से बाहर निकालते हुए दिख रहे हैं। यानी कि फाइनली आपको ऐसे लग सकता है बस अब बहुत हो गया, अब अगर आपको कुछ चाहिए तो उसी के लिए आपको उसी के अकॉर्डिंग एक्शन इनिशिएटिव्स लेने पड़ेंगे, डिसीजन चॉइसेस लेनी पड़ेंगी। डीपर लेवल के लिए बोथ स्टिल इन लव का कार्ड कहता है कि Partner के लिए मन ही मन एक प्यार मोहब्बत आप महसूस कर रहे हैं और कहीं you know एक फीलिंग्स, इमोशंस भी आपके मन में रहती हुई दिख रही हैं, क्योंकि इस कार्ड में लिखा हुआ है बोथ स्टिल इन लव। तो पीछे अगर कुछ इश्यूज, मसले जिन भी जेमिनीज के लव लाइफ में हुए, तो यहाँ पर इस कार्ड का मतलब है कि अभी भी आप उनके लिए प्यार महसूस कर रहे हैं, अभी भी आपके मन में उनके लिए फीलिंग्स हैं।
और अगर ऐसा नहीं है तो सिंपली you know जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, आप एक प्यार मोहब्बत Partner के लिए महसूस कर रहे हैं। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए, आपके Partner के लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है टेन ऑफ सोर्ड्स, और ये कार्ड कहता है कि आपके Partner किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से किसी चीज़ की एंडिंग बिगनिंग अपनी पर्सनल लाइफ में या फिर इस Relationship से रिलेटेड करना चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं, और उनके लिए थोड़ा सा या फिर काफ़ी डिफिकल्ट ये एंडिंग बिगनिंग रहती हुई दिख रही है। अब देखिए, ये जनरल रीडिंग है तो सब जेमिनीज के Partner के लिए डिफरेंट चीज़ें हो सकती हैं जिसको लेकर एक एंडिंग बिगनिंग वो चाह रहे हैं या फिर कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है अगर कुछ इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में रह रहे थे या फिर रह रहे हैं, उनको एंड करके आपके साथ एक फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं। और देखिए, इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा मुझे रहते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि टेन ऑफ सोर्ड्स के नीचे स्टिल नॉट ओवर यू का कार्ड कहता है कि अगर कुछ इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में हुए हैं तो अभी भी वो आपसे ओवरकम नहीं हो पाए हैं, कहीं अभी भी उनके मन में आपके लिए फीलिंग्स हैं, लव हैं, अभी भी you know आपको लेकर वो इमोशनल हैं, सेंटिमेंटल हैं। तो देखिए, आप दोनों के लिए ही आया है स्टिल इन लव। तो मैं यही कहूँगी कि हो सकता है पीछे छोटे-मोटे इश्यूज मसले आप दोनों के बीच में रहे, किसी भी लेवल पे हो सकता है डिस्टेंस रहा हो फिजिकली, मेंटली, इमोशनली, और कहीं जो भी इश्यूज मसले रहे उसके बावजूद आप दोनों ही डीपर लेवल के लिए एक दूसरे के लिए प्यार मोहब्बत महसूस कर रहे हैं। देखिए, Partner के लिए कार्ड है स्टिल नॉट ओवर यू, तो अभी भी वो आपसे ओवर नहीं हुए हैं और आपके लिए है बोथ स्टिल इन लव। तो आपको ऐसा लगता है कि आपके Partner के मन में भी अभी आपके लिए प्यार है और आपके मन में तो है ही है। एंड मिड अप्रैल के लिए क्वीन ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि आपके Partner काफ़ी इमोशनल हो रहे हैं, इनफैक्ट उनके मूड स्विंग्स हो रहे हैं और मैं कहूँगी कि ओवर इमोशनल, ओवर सेंटिमेंटल भी रहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए wants their cake and eats it too. तो देखिए, जो भी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं उसके लिए तो वो खुश हैं, उसके लिए तो वो you know okay हैं, लेकिन जब भी, भी कोई चैलेंजेस आते हैं, कोई भी मसला आता है तो थोड़ा सा एस्केप कर जाते हैं या फिर तब परेशान हो जाते हैं, यानी कि प्रॉब्लम और इश्यूज़ को नहीं फेस कर पाते हैं, तब कहीं एस्केप कर जाते हैं, तब कहीं you know back seat ले लेते हैं और अपफ्रंट होके चीज़ों को नहीं डील करते हैं। और जब आप दोनों के बीच में अच्छा अच्छा चल रहा होता है या फिर आप उनके हिसाब से चल रहे होते हैं, उनके तरीके से चल रहे होते हैं, तब वो बड़े खुश रहते हैं, तब उन्हें कोई इशू मसला नहीं रहता है। एंड एंड अप्रैल के लिए यहाँ पे क्वीन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि मिड अप्रैल तक उनकी एक डिफरेंट एनर्जी रहती हुई दिख रही है और एंड अप्रैल में कहीं चीज़ों का कंट्रोल अपने हाथ में लेकर बहुत कॉन्फिडेंटली वो एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। तो फिर से देखिए, आपके Partner की एनर्जीज में ब्रॉडर लेवल के लिए बताऊं, मिड मार्च के लिए एक एंडिंग, बिगनिंग, विक्टिम कॉन्शियसनेस वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, मैं ही क्यों हमेशा you know इस सिचुएशन में आ जाता हूँ या आ जाती हूँ और कहीं ओवर एग्जैजरेट चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। आपके लिए बहुत एक प्यार मोहब्बत फील कर रहे हैं, लेकिन चैलेंजेस और प्रॉब्लम्स आपके साथ नहीं फेस करना चाह रहे हैं और कहीं बहुत उनके मूड स्विंग्स होते हुए दिख रहे हैं, इमोशनली लो फील करते हुए दिख रहे हैं। लेकिन इन्हीं सभी एनर्जीज में से कहीं एंड अप्रैल में वो बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, खुद को निकाल रहे हैं और बहुत कॉन्फिडेंटली, बहुत असर्टिवली जो भी एक्शन इनिशिएटिव्स हैं वो लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं। क्योंकि यहाँ पे देखिए टू क्वींस हैं, तो हो सकता है कि किसी फीमेल का भी इन्फ्लुएंस है और ये फीमेल कोई भी हो सकती हैं, कुछ के लिए सिस्टर हो सकती हैं, कुछ के लिए मदर, कुछ के लिए फ्रेंड, कुलीग, अगेन कोई भी फीमेल हो सकती हैं या जिनकी तरफ से एक इन्वॉल्वमेंट है, इंटरफेरेंस है या फिर जिनका इन्फ्लुएंस है। डीपर लेवल के लिए शॉकिंग का कार्ड कहता है कि कुछ चीज़ें उन्होंने शायद एक्सपेक्ट नहीं करी आपसे या फिर खुद से ही। कितनी बारी लोग मेरे पास रीडिंग के लिए आते हैं, बोलते हैं मैम हमें यही नहीं पता था कि हमारे मन में Partner के लिए बहुत प्यार है, हम उनको बहुत कैजुअली ले रहे थे और जब एहसास हुआ तो बहुत हैरानी हुई। तो किसी चीज़ को लेकर हैरान हो रहे हैं और कुछ जेमिनीज के Partner के लिए हो सकता है कि हैरान होने के साथ-साथ थोड़ा सा परेशान भी हो रहे हैं। और अब देखते हैं कि अप्रैल मंथ में क्या हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला कार्ड है जजमेंट रिवर्स और ये कार्ड कहता है कि आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक थोड़े से क्रिटिकल, थोड़े से जजमेंटल हो रहे हैं। और देखिए अगर मैं आप लोगों के कार्ड्स देखूं तो आप दोनों की ही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे हर चीज़ को क्रिटिकली एनालाइज कर रहे हैं। और ये कार्ड भी कहीं डिसीजन चॉइसेस की बात करता है, तो हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आप दोनों ही लेना चाह रहे हैं और बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा एनालिटिकल हो रहे हैं, क्रिटिकल हो रहे हैं इन द प्रोसेस. और कहीं देखिए जब हम ओवर थिंक करते हैं या फिर ओवर एनालिटिकल हो जाते हैं तब हम डिसीजन ही नहीं ले पाते हैं, तब हम चॉइस ही नहीं ले पाते हैं। और कुछ ऐसा ही आप लोगों के लिए भी रहता हुआ दिख रहा है। कुछ चीज़ों को एंड करके एक नई बिगनिंग करना तो चाह रहे हैं लेकिन कर नहीं पा रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए हाइडिंग समथिंग का कार्ड कहता है, इसका बहुत बड़ा एक रीज़न रह सकता है कि एक ट्रांसपेरेंसी आप दोनों के बीच में नहीं है, या तो आप या फिर आपके Partner कोई चीज़ दूसरे जन से छुपा रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी ट्रांसपेरेंसी नहीं रहती हुई दिख रही है, जिसकी वजह से कहीं चीज़ें नेक्स्ट लेवल पर नहीं जा रही हैं, जिन भी चीज़ों को एंड करके फ्रेश स्टार्ट करना चाह रहे हैं वो नहीं कर पा रहे हैं। एंड इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी नाइट ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है एक रेस्टलेस एंग्शियस सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं और हो सकता है कि थोड़े से इम्पल्सिव आप दोनों में से कोई एक या आप दोनों होते हुए दिख रहे हैं, जल्दबाजी कर रहे हैं और ट्रैवल हो सकता है आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक करना चाह रहे हैं। ट्रैवल से रिलेटेड भी इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। और जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, थोड़ी सी जल्दबाजी कर रहे हैं, थोड़े से इम्पल्सिव हो रहे हैं। तो देखिए एक्शन इनिशिएटिव्स लें लेकिन इम्पल्सिव ना हो, जल्दबाजी बिल्कुल भी ना करें। यहाँ पे बिग बेबी का कार्ड कहता है कि एक इमेच्योर एनर्जीज भी आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक की रह सकती हैं और आपके Partner की ज़्यादा मुझे रहती हुई दिख रही हैं। एंड एंड अप्रैल के लिए यहाँ पे seven of cups and dare devil के कार्ड्स कहते हैं कि मन ही मन तो आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक को ऐसा लग रहा है कि ऐसी की तैसी ज़माने की, ऐसी की तैसी लोगों की, या फिर ऐसी की तैसी सामने वाले की। मतलब जैसे होता है ना कि हमें लगता है भाई हमें नहीं किसी की परवाह करनी, हमें नहीं किसी की फिक्र है, जो हम चाहते हैं उसको हमें करना ही करना है और बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं। इनफैक्ट आपके Partner की तो एंड अप्रैल में ऐसी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, अगर उन्हें किसी भी चीज़ पे फेथ है, विश्वास है, तो वो किसी की परवाह नहीं करते हुए दिख रहे हैं, किसी से इफेक्ट होते हुए नहीं दिख रहे हैं, किसी से इन्फ्लुएंस होते हुए नहीं दिख रहे हैं और ये उनकी एंड अप्रैल की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। लेकिन आप कहीं you know इन्हीं एनर्जीज में से बाहर तो निकलना चाह रहे हैं, निकल भी रहे हैं, लेकिन पूरी तरीके से मुझे नहीं उतना बोल्डली, उतना करेजियसली चीज़ों को डील करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए फिर से मैं कहूँगी डेयर डेविल का कार्ड डीपर लेवल के लिए कहता है कि बहुत ही बोल्डली, बहुत ही करेजियसली चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन कहीं बहुत सारे ऑप्शंस आप लोगों के मन में रह रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी कि जैसे आपके लिए हमने देखा जेमिनीज कि आप डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं, फिर हमने अप्रैल मंथ की रीडिंग के लिए भी स्टार्टिंग वाले कार्ड में देखा कि डिसीजन चॉइस लेना चाह रहे हैं, तो एंड अप्रैल तक कहीं वो डिसीजन, वो चॉइस आप नहीं ले पा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर सेवन ऑफ कप्स का कार्ड भी डिसीजन चॉइस की बात करता है, लेकिन इसी से ही रिलेटेड कंफ्यूज होने की बात करता है, बहुत एक इमेजिनरी वर्ल्ड में रहने की बात करता है, बहुत इसी से रिलेटेड सोचने की बात करता है। और जब मैं कहती हूँ कंफ्यूज, तो बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारी चीज़ें आपके माइंड में रह रही हैं जिसकी वजह से या फिर अदरवाइज भी वो डिसीजन, वो चॉइस नहीं ले पा रहे हैं। और देखिए फिर से डेयर डेविल के कार्ड को देखें डीपर लेवल के लिए, तो मन ही मन ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं कि किसी के बारे में नहीं सोचना, भाड़ में गए सब लोग, जो चाहिए जो करना है वो करना है, लेकिन ऐसा फिर से कहूँगी नहीं कर पा रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी कि थोड़ा सा बैलेंस अपनी एनर्जीज में लेकर आएँ, एक्सट्रीमिस्ट किसी भी हिसाब से ना हो। कभी-कभी तो हम इतने एक्सट्रीम होके डिसीजंस और चॉइसेस या फिर एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं कि वो भी ठीक नहीं होता है, और कभी-कभी हम सोचते रहते हैं और लेते ही नहीं है, मतलब एक्सट्रीम हम बैक सीट पे चले जाते हैं, एक्सट्रीम हम चीज़ों से विड्रॉ करते हैं। तो मॉडरेशन हमेशा बेस्ट सिनेरियो होता है चीज़ों को डील करने के लिए। ना तो ओवर एक्शन इनिशिएटिव्स लें और ना ही एकदम से बैक सीट ले लें। जो भी सिचुएशन है, सर्कमस्टांसेस है, उसके हिसाब से ज़रूर मॉडरेटली चीज़ों के लिए फिर से मैं कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स लें, क्योंकि जब तक हम सोचते रहेंगे और हम एक्शन नहीं लेंगे तब तक हम किसी भी चीज़ को नहीं पा पाएंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखेंगे तो एंड अप्रैल को बेहतर कर पाएंगे, नहीं तो फिर देखिए एंड अप्रैल में तो इतना आपको नहीं महसूस होगा, लेकिन आगे चल के थोड़ा सा फ्रस्ट्रेट हो सकते हैं। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए अप्रैल 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।